हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो Fundamentals of IR के Part-4 में हम लोग चीज़ों को होलिस्टिकली सम अप करेंगे। और प्रीवियस सेशन में आप लोगों ने थ्योरेटिकल अप्रोचेस को देखा, क्यूबन मिसाइल क्राइसिस को देखा, Cold war हम लोग डिस्कस कर रहे थे, तो उसी को जो है थोड़ा आज होलिस्टिकली सम अप करते हैं। क्या है Cold war और क्यों इसको Cold war कहते हैं, ठीक है, और किसके किसके बीच में है। तो बेसिकली इस सवाल का उत्तर ये है कि Cold war जो है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, यानी कि 1945 से लेकर के 1991 के बीच का पीरियड है, इसको Cold war कहा है, जिसमें दो सेगमेंट्स में, दो धड़ों के बीच में तनाव था। किसके किसके बीच में तनाव था? एक तरफ था सोवियत यूनियन और दूसरी तरफ था आपका यूएस और उसके एलाइज, ठीक है, प्लस कुछ eastern European countries, eastern European यहाँ पे ईयू नहीं है, ठीक है, तो इनके बीच में जो है लगातार तनाव चला। अच्छा, अब ये तनाव क्यों चला? क्योंकि भाई वर्ल्ड वॉर टू में तो ये सब साथ ही लड़े थे, सोवियत यूनियन और यूएस, ठीक है, फिर इनके बीच में तनाव क्यों हुआ? बेसिकली पूरा विश्व जो है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में दो धड़ों में बट गया था, यूएस लेड ग्रुप और यूएसएसआर लेड ग्रुप, ठीक है। कारण क्या है? एक तो देखो इनका आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस, दोनों के बीच में आइडियोलॉजिकल डिफरेंस बहुत है। यूएस तुम्हारा जो है कैपिटलिज्म और लिबरलिज्म पे चलता है, वहीं कम्युनिस्ट सोवियत यूनियन आपका जो है सोशलिज्म पे चलता है। वर्ल्ड वॉर टू में कौन-कौन पार्टियां थीं जिनके बीच में विश्व युद्ध हो रहा था? एक तो आपकी थी एलाइड पावर, ठीक है, और एक आपकी थी एक्सिस पावर। एलाइड पावर में आपका यूएस, यूके, फ्रांस, यूएसएसआर, ठीक है। एक्सिस पावर्स में जर्मनी, जापान, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। यूएस ने जब जापान पे अटैक किया, उनमें से एक कारण ये भी है जब उसमें एटम बॉम्ब गिराए तो यूएसएसआर को का ये क्लेम है कि उसे पता ही नहीं था कौन सा बॉम्ब गिराने वाले हैं और कब गिराने वाले हैं, ठीक है। तो ये एक विश्वास की जो एक कमी है दोनों के बीच में सबसे पहले तब पनपी सेकेंड वर्ल्ड वॉर के ख़त्म होते ही, ठीक है। उसके बाद इसमें आता है Potsdam declaration. Potsdam declaration, ये पोट्सडैम डिक्लेरेशन कॉन्फ्रेंस जो है बर्लिन में हुई थी 1945 में, यूएस, यूके और यूएसएसआर के बीच में, यूएस, यूके और यूएसएसआर के बीच में क्या डिस्कस होना था इसमें? इसमें डिस्कस होना था कि जर्मनी जो कि हार चुका है उसका प्रशासन कैसे किया जाए, ठीक है, ऑस्ट्रिया का ऑक्यूपेशन कैसा हो, ठीक है, दूसरा ऑस्ट्रिया का केस आ जाएगा, तीसरा आपका जो है पोलैंड का केस आ जाएगा कि पोलैंड की बाउंड्रीज जो हैं वो इसमें डिमार्केट की जाएं। अच्छा, इसमें क्या था कि, अ, सोवियत यूनियन का रोल भी इसी पोट्सडैम डिक्लेरेशन में डिसाइड होना था, और सोवियत यूनियन ये चाहता था कि पोलैंड का कुछ हिस्सा उसको मिल जाए ताकि वो जो है अपने बॉर्डर की का एक बफर जोन बना सके, जबकि यूएस और यूके इस, इस बात से कतई सहमत नहीं थे कि भाई तुम्हें जो है हम पोलैंड का कोई भी हिस्सा दें या उसका एडमिनिस्ट्रेशन दें। और दो-, एक बात तो मैं बता ही चुका हूँ आपको कि सोवियत को जो है किस तरीके का बॉम्ब कब गिराना, गिराना है जापान पे, ये यूएस ने बताया नहीं था, तो इन दोनों के बीच में ट्रस्ट डेफिसिट यहाँ पर हो गया था। दूसरा फिर आता है ट्रूमैन डॉक्ट्राइन, ट्रूमैन्स डॉक्ट्राइन। कुछ नहीं था इसमें, नाम ही भारी है इसका, ट्रूमैन डॉक्ट्राइन। ये प्रेसिडेंट थे हैरी एस ट्रूमैन, ठीक है। तो इन्होंने जो है 1947 के आसपास की बात है ये, ठीक है। इन्होंने क्या किया था कि जो सोवियत यूनियन की जो आइडियोलॉजी है कम्युनिज्म की, उसको काउंटर करने के लिए इन्होंने कंट्रीज़ को, जो और देश हैं, उनको एड और हेल्प देनी शुरू कर दी ताकि वो हमारे मॉडल को अडॉप्ट करें, इनके मॉडल को अडॉप्ट ना करें। तो ये भी एक जो है Cold war की जो है उस कारणों में से एक। तो बेसिकली इसके बाद एक आयरन कर्टन की पॉलिसी थी जिसमें सोवियत यूनियन ने जो है एक पॉलिटिकल और मिलिट्री जो है एक बैरियर एक तरीके का बना लिया था पूरे विश्व से खुद को आइसोलेट करने का। तो वो भी उनमें से एक कारण आ, माना जाता है। बाद में लेकिन जो है जो अदर इवेंट्स हैं Cold war के, बर्लिन ब्लॉकेड वगैरह, वो हम लोग जो है बाद में चर्चा करेंगे। फिलहाल आज हम लोग जो है, चूंकि जब हमने आपको ये बता दिया है कि जो विश्व जो है दो पावर ब्लॉक्स में बढ़ गया था, यूएस और यूएसएसआर के बीच में, तो यूएसएसआर का जो मिलिट्री अलायंस था, ठीक है, जो वॉरसॉ, तो वो तो डिसबैंडेड हो गया। जब यूएसएसआर ही खत्म हो गया तो वो वॉरसॉ भी खत्म हो गया, उसको तो कोई चर्चा करने का मतलब है नहीं। NATO को आज हम लोग चर्चा करते हैं, ठीक है, और NATO पे डिस्कशन करते हैं, बाकी की चीज़ें हम लोग जो है फिफ्थ पार्ट में लेकर के आएंगे। आइए NATO के बारे में कुछ चीज़ें जान लेते हैं। तो पीसीएस में वन लाइनर में पूछ ले तो भूलिएगा नहीं कि इसका हेडक्वार्टर जो है बेल्जियम में है, ब्रुसेल्स में उसका शहर है जो, ठीक है। शुरुआत में बारह देश मिलकर के, जिसमें यूएस, कनाडा और कुछ और वेस्टर्न यूरोपियन नेशंस थे, मिलकर के जो है इन्होंने North Atlantic treaty sign की 1949 को, और जिससे कि जो है इन्होंने NATO बनाया, ठीक है। NATO बेसिकली जो है सिक्योरिटी के लिए बनाया गया था, सोवियत से सिक्योरिटी देंगे हम सभी मेंबर स्टेट्स को, ठीक है। इसका आर्टिकल फाइव क्या कहता है? If an armed attack occurs against any one of the member states, it shall be considered an attack on all the members. तो कहने मतलब ये किसी एक पर भी अगर कोई अटैक होता है, जितने हमारे इस ऑर्गेनाइजेशन के सदस्य हैं उनके ऊपर किसी एक पर भी अगर अटैक होता है तो ये माना जाएगा कि सबके ऊपर अटैक है और ये जो है एक वॉर कहा जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके का जो है North Atlantic Treaty Organisation इन्होंने बनाया। और ऐसे ही जो है साउथ ईस्ट में और ईस्टर्न एशिया में जो है यूएस ने सियाटो बनाया, जिसे South East Asian Treaty Organisation कहा जाता है, और मिडिल ईस्ट के लिए जो है सेंटो बनाया, ताकि जो मिडिल ईस्टर्न जो कंट्रीज़ हैं वो इसको ज्वाइन कर सकें। सोवियत ने क्या किया इसके रिस्पॉन्स में, एक तो उन्होंने वॉर्सा पैक्ट बनाया था, उसके बाद जो है बाकी जो रीजनल कंट्रीज़ हैं उनसे क्लोज टाइज रखने शुरू कर दिए, वियतनाम से, नॉर्थ कोरिया से, इराक से, ठीक है। आगे कुछ और फैक्ट्स जानते हैं NATO के बारे में। आइए कुछ और फैक्ट्स NATO के बारे में जान लेते हैं कि NATO के जो सिक्योरिटी पार्टनर्स हैं वो 40 से भी ज़्यादा देश हैं, ठीक है, जिसमें अफ्रीकन यूनियन भी शामिल है आपका और यूरोपियन यूनियन भी शामिल है। फ्रांस इसको एक बार छोड़ चुका है, दोबारा ज्वाइन किया है इसने 2009 में, ये सिर्फ जान लीजिए। बाकी इसके प्राइम मिनिस्टर्स के साथ में क्या इश्यूज थे वो फिर इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, कहानी हो जाती है। आइसलैंड केवल एक ऐसा सदस्य है NATO का जिसके पास खुद की कोई आर्मी नहीं है, ठीक है, ये पॉइंट टू बी नोटेड।
दूसरा आर्टिकल टेन NATO का क्या कहता है कि अलायंस सभी यूरोपियन देशों के लिए खुला हुआ है जब तक वो इसकी मेंबरशिप के जो नियम हैं उसको फॉलो करते हैं, ठीक है। और ये निर्णय कौन लेता है? नॉर्थ अटलांटिक काउंसिल, इसका एक काउंसिल है, ठीक है। NATO रिकमेंड क्या करता है, कितना अपनी आर्मी पर उसके सदस्य खर्च करें। NATO रिकमेंड करता है कि दो परसेंट अपनी जीडीपी का आप डिफेंस पर खर्च करें। अभी बहुत कम मेंबर जो हैं दो परसेंट खर्च कर रहे हैं अपनी जीडीपी का डिफेंस पर, पर NATO ये उम्मीद कर रहा है कि आने वाले कुछ सालों में लगभग तीस से चालीस परसेंट, इवन पचास परसेंट भी जो कुछ उसके सदस्य देश हैं वो दो परसेंट अपनी जीडीपी का जो है डिफेंस पर खर्च करने लगेंगे, ठीक है। तो कौन डिसाइड करता है कि NATO फोर्सेस कहाँ जाएंगी? तो NATO की जो हाईएस्ट मिलिट्री अथॉरिटी है उसमें है कौन? उसमें सभी देशों के सेनाध्यक्ष हैं, यानी कि द चीफ ऑफ डिफेंस, ठीक है। NATO के अंदर एक कमांड स्ट्रक्चर भी है जिसको द मिलिट्री अथॉरिटी कहते हैं, द मिलिट्री कमेटी कहते हैं, ठीक है। सभी सदस्य यानी सभी एलाइज का, थर्टी के थर्टी एलाइज का इक्वल वोट है, इक्वल से है। अलायंस का जो भी निर्णय हो, यानी NATO का, NATO ऑर्गेनाइजेशन का जो भी निर्णय हो वो यूनानिमस होना चाहिए, यानी कि सर्वसम्मति से होना चाहिए, कंसेंशुअल होना चाहिए, ठीक है। और उसके जितने भी मेंबर्स हैं वो सभी के सभी जो है अलायंस के जो भी रूल्स हैं, democracy, liberty, rule of law, इसको फॉलो करें। तो कुल मिला के यहाँ पॉइंट केवल इतना निकलता है कि मिलिट्री कमेटी उसमें होती है, चीफ ऑफ डिफेंस जो हैं हर कंट्री के होते हैं और सभी का इक्वल से है, दैट्स इंपॉर्टेंट, ठीक है। आ, इसके बाद हम लोग आर्म्स कंट्रोल ट्रीटीज़ देखेंगे, रीज़न क्या है उनके और क्यों आर्म्स कंट्रोल ट्रीटीज़ आई और इंडिया का उन पर क्या पोजीशन है, क्या स्टैंड है, कौन सी इंडिया ने ज्वाइन की, कौन सी नहीं की, किन पर विवाद है। तो आर्म्स कंट्रोल ट्रीटी पर हम लोग नेक्स्ट सेशन में चर्चा करेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।